आप सभी साधक और साधिका बहन को मेरा साधर परणाम सुईकार हो आज मैं कैसे चमतकारी अपसरा की साधना को लेकर आया हूँ जो कि आपको रोडपती से करोडपती, रंक से राजा और गरीब से अमीर बस चुटकी बजाते ही बना देती है यह चमतकारी अपसरा आपकी हर एक सपने को, हर एक मुराथ को, हर एक खोईस को बस चुटकी बजाते ही पूरी कर देती है यह चमतकारी अपसरा आपको लोगों के नजर में भगवान बना देती है या आपको अपने समय का बेताज बासा बना देती है इस चमतकारी अपसरा की साधना कोई भी कर सकता है चाहे वो नया साधक हो, पुराना साधक हो, इस्तरी हो, पुरुस हो, नर हो, नारी हो, किनर हो, किनरी हो एक छोटा बच्चा भी इस चमतकारी अपसरा की साधना को सिद्ध कर सकता मैं आपके समक्स वही साधना लेकर आता हूँ जो कि मैंने किया होता है या मेरी गुप्त सक्तियों द्वारा मुझे प्राप्त होता है मैं कोई भी आडम पाखंड किताबी ग्यान लेकर नहीं आता हूँ और नहीं मैं किसी का समय वेर्थ करता हूँ आप इस साधना को इस अपसरा का जो नाम है बिदी अबिदान है मंत्र है इसको आप कहीं पर भी खोज लेजे किसी भी किताब मुलाना ओजा पंडी तांतरी का गोरी यूटुब गूगल कहीं पर भी अगर आपको मिल जाता तो आप मुझे बताइए मैं अपना चैनल डिलीट कर दूगा और यह साधना एक लाख एक परसंट डंके की चोट पर सिद्ध होगा ही होगा क्योंकि मेरी मुझे निकली वानी पत्थर पे लिकी हुए लकिर जो कि एक लाख एक परसंट सत्यता का परवान देती ही देती है और यह चमतकारी अपसरा क्या-क्या करती है ध्यान स वस में होगा इसका वसीकरन इस दुनिया में कोई भी नहीं काट सकता है इस चमतकारी अफसरा का जो वसीकरन है इसको इस दुनिया में कोई भी नहीं काट सकता है उसके बाद में यह पैसे से भारा जो गो डाउन होता है एक जगा से दूसरे जगा बस आप पलक जपकाओ आप एक जगा सो दूसरे जगा उस पैसे से भरा गोडाउन हो जाएगा आपको पैसे की जरूरत है बस आप इस चमतकारी अपसरा को बोल कर देखो आपने चुटकी बजायने की उतना पैसा यह आपके समक्ष लाकर रख देगी यह आपको मारन, मोहन, चाटन, वसीकरन, अस्तंबन बिद्यूसन, सांती करम, सट करम में सट करम करती है और सट करम की यह तो बेताज बास्ता है इसको सट करम में कोई हरा ही नहीं सकता उसके बाद में यह आपको सटे का नंबर देती है सटे में गली, दिसावर, गाजियावाद, फरिदावाद, मेन, मुंबई, कल्यान, राज डोनों ही लौटरी का नंबर बताती है और इसका बताए वाधिकारी का सीगनेचर लेना है उस फाइल पर या कोई कोई सामान को यहां से वहां करना है बस नीचे का जो धन होता है जिसे कहते हैं गरा हुआ धन जो जमीन के नीचे गरा हुआ धन होता है और गुप्द धन होता है उसकी 1,1,60 जानकारी देती है कैसे निकालना है कब निकालना है खुद ये निकाल कर भी दे देती है अगर आप इसको बोलोगे तो क्योंकि इसकी पैसे का नंबर क्या है, सारा कुछ यह बता देगी, नोट का नंबर क्या है, वो इंसान क्या चाहता है, उसका Past, Present, Future, History, Geography, Biology, सब आपको यह बता देगी, यह आपको गुप्त औसधी का घ्यान देती है, जो भी गुप्त औसधी होता है, जरी और बूटी जो होता है, उसकी य जानकारी देती है, और वह जरी बूटी की जानकारी है, पिर्थिवी पर किसी के पास भी नहीं होगा, जो आपके पास होगा, गुप्त से गुप्त बीमारी जो होता है, मातर चुटके बहाता है, आप ठीक कर दोगे, यह आपको गुप्त से गुप्त जो साधना होती है, ज तो किसी के पास भी नहीं होगा इस दुनिया में, वो चीज आपको यह सिखाएगी। आपको कोई मतलब importance नहीं दे रहा है, आप जहां भी जाते हो लोग आपको ignore कर दे रहा है, आप किसी से बात भी करने जाते हो तो लोग आपसे वहां से उठकर चला जाते हैं, आपसे बिना बात किये तो आप बस इस चमतकारी अपसरा का मंत्र जाप करके देखो, फिर देखो चमतकार क्या होता है, चाहे हो लड़का हो, लड़की हो, इस्तरी हो, पूरुस हो, नर हो, नारी हो, किनर हो, किनर हो, किनरी हो, बच्चा हो, बूटा हो, पसू हो, पक्षी हो, जो कोई भी आपको देखेगा, ततकाल वस्ती भूत हो जाएगा, आपके पीछे पागल हो बहुत बर इक बीमारी से ग्रिसित है लेकिन वो बीमारी ठीक नहीं हो पा रहा है तो बस आप इस चमतकारी अपसरा का मंत्र जाप करके देखो फिर देखो चमतकार क्या होता है बीमारी जर से गायब हो जाएगा डॉक्टर को दिखा दिखा कर ठक चुके हो दुनिया में जा जहां तहां जा जाकर पैसा बरवात करके ठक चुके हो तो बस इस चमतकारी अपसरा का मंत्र जाप करके देखो फिर देखो चमतकार क्या होता है आपके जीवन में वो जो बीमारी होगा जर से खतम हो जाएगा आपने किसी को पैसा दे नहीं रहा है तो बिट इंट्रेस्ट आपको पैसा देगा आपकर किसी ने केस कर दिया हो केस आप जीज जाओगे आपका बीवा नहीं हो रहा तो बीवा हो जाएगा आपकर संतान आपका नहीं हो रहा तो संतान आपका होगा आपका जौप नहीं लग रहा तो जौप लग जाएगा आपका बिजनस नहीं चला त अपसरा है या आपकी हर ख्वाइस आपके पलक जपकते ही पूरी कर देगी आपकी हर एक मुराद आपकी हर एक जो सपना आपने देख रहा है आपकी हर एक इक्छा जो इसे कहते हैं वह आपकी चुटकी बजाते ही पूरी कर देगी यह चमतकारी अपसरा बहुत ही सकती साली और powerful अपसरा है इसका जो माया जाल होता है इसकी जो सक्ति है वो मतलब किसी के भी बस का बात नहीं है इसे रोक लेना अगर आपने इसको चला दिया तो या आपके जिंदगी को एक कहते है ना लकजिरियस लाइप जिसे कहते है वो ऐसा बना देती है या आपको हर एक इक्छा आपके जो हर एक इक्छा है वो आपके कहने मातर से मतलब आपके सोचने मातर से ही पूरी कर देती है या आपको लोगों के नजर में भगवान बना देत यह साधना आपको सोम बार वाले दिन करना है और यह साधना एकांत कमरे में करना है आपके सिवा उस कमरे में कोई नहीं जाएगा आपको क्या करना है पहले चावल लेना है और तील लेना है ठीक है उसको दो जगा अलग-अलग करके लेना है एक-एक किलो करके लेना है आपको एक दो जगा मतलब एक एक किलो करके ले आए जिस जगा पर आप साधना कर रहे है उस जगा पर गोल करके दोनों जगा पर रख देना है गोल धेर करके रख देना है उस पर आपको चौमुखा दीपक मिले तो ठीक है ने तो चौमुखा दीपक आपको मिलना ही चाहिए आपको मिले तो चार परकार का तेल और चार परकार का इत्र मिलाकर आपको दीपक को परजुलित करना है पांच परकार का मिठाई पांच परकार का फुल पांच परकार का फल साथ लॉंग साथ बतासा साथ आपको सुपारी चाहिए सुपारी को लाल कपरी में बांध कर उसको सामने पिर इस मंत्र को 11-11 बार बोलना है और जबी आप बोलोगे कि समक्ष में यह अपसरा खरी हो जाएगी बोलेगे मुझे क्यों बुला है तो आप बोल दीजेगा आपका जो भी काम हो आप बताइएगा और यह अपसरा आपके पलक जपकते यह काम करतेगी तो मंत्र ध्यान से स सुनिये मंत्र ओम-यम-श्रीम-यम-क्रीम प्रिये तमा आगच्च-आगच्च-आगच्च्छ स्वाह तो गुरुपरति प्रेम गुरुपरति आस्ता और गुरुपरति विश्वास बनाकर रखी साधना एक लाख एक परसंट ढंके की चोट पर सिद्ध होगा ही होगा